हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे नए मेडिकल स्टोर पर कौन कौन सी मेडिसिन और कौन कौन से प्रोडक्ट रखने चाहिए और साथ ही बताएंगे कि कौन सी बीमारी में कौन सी दवाई इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों, इस वीडियो में हमने 160 से ज़्यादा मेडिसिन ली है जो कि 20 ग्रुप में डिवाइड की गई है, जिससे कि आपको बहुत ही एक्यूरेट नॉलेज मिल पाए। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो चलिए बात कर लेते हैं अपने सबसे पहले ग्रुप की। दोस्तों यह होता है पेन किलर टैबलेट का, जो कि दर्द में इस्तेमाल की जाती है। फ्रेंड्स, इसमें हम सबसे पहले पैरासीटामोल टैबलेट रख सकते हैं जो कि बुखार और दर्द में काम आती है, यानी कि इसकी 500 सौ एम जी या फिर साढ़े छः सौ एम जी दोनों कैटेगरी की रख सकते हैं। और साथ में पेन किलर टैबलेट के कॉम्बिनेशन आते हैं, जैसे कि आइबुप्रोफेन पैरासीटामोल या फिर डाइक्लो पैरा पैरासीटामोल, इन सभी टैबलेट को हम रख सकते हैं। और दोस्तों कुछ हैवी टैबलेट भी रखनी चाहिए जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती हैं, जैसे कि ट्रामाडोल पैरासीटामोल या फिर ट्रामाडोल कैप्सूल या फिर डाइक्लो पैरासीटामोल क्लोरोजोक्साजोन की कॉम्बिनेशन की टैबलेट आती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा दर्द में इस्तेमाल की जाती है। और दोस्तों आप इन सभी टैबलेट के इंजेक्शन फॉर्म में भी रख सकते हैं, जैसे कि डायनापार एक्यू डाइक्लोफिनेक आता है जिसमें, और ट्रामाडोल के इंजेक्शन भी आप रख सकते हैं। और आप ये कुछ टैबलेट भी रख सकते हैं, जैसे कि कीटोरोलैक टैबलेट जो कि दांतों के दर्द में काम आती है, और मेफेनेमिक एसिड वगैरह या फिर निमोसुलाइड हंड्रेड एम जी की टैबलेट आती है, इनका भी अच्छा रिजल्ट होता है दर्द में। और दोस्तों नेक्स्ट ग्रुप है Antiallergic tablets, यानी कि एलर्जी में इस्तेमाल होने वाली दवाई, जो कि फ्रेंड्स स्किन एलर्जी हो या फिर एलर्जी की वजह से कोल्ड हो जाता है, उसमें इस्तेमाल की जाने वाली दवाई, यह सभी दवाई इस ग्रुप में आती है। दोस्तों इसमें सबसे पहली टैबलेट आती है लिवोसिट्राजीन या फिर सिट्राजीन। जब इन दोनों से काम नहीं चलता तो लोग हाइड्रोक्सीजीन टैबलेट लेते हैं, जो कि एट्रेक्स 25 के नाम से आती है। और दोस्तों इसी कैटेगरी में आप एलर्जी के लिए डेक्सामिथासोन या फिर बेटामिथासोन या फिर प्रेडनिसोलोन वगैरह की यह स्टेरॉइड कैटेगरी की तीनों ड्रग्स होती है, यह भी आप रख सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा बिकती है। और दोस्तों एक टैबलेट आती है एविल के नाम से, जो कि ट्वेंटी फाइव एम जी या फिर फिफ्टी एम जी के कॉम्बिनेशन में आती है। दोस्तों यह भी बहुत ज़्यादा बिकती है, यह आपको अपने मेडिकल स्टोर पर रखनी चाहिए। और दोस्तों नेक्स्ट ग्रुप है एंटी स्पास्मोडिक टैबलेट, यानी कि जब पेट में दर्द रहता है या किसी कारण मरोड़ आ जाती है या फिर कोई किसी तरह की दुखन रहती है तो तब इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों इसमें डाइसाइक्लोमाइन बहुत ज़्यादा बिकती है और डाइसाइक्लोमाइन पैरासीटामोल के कॉम्बिनेशन में भी टैबलेट आती है, और ड्रोटावेरिन और मेफेनेमिक एसिड टैबलेट आती है, और ड्रोटावेरिन फोर्टी एम जी प्लेन में भी आती है। दोस्तों इनके इंजेक्शन भी आते हैं और टैबलेट भी आती है, यह भी बहुत ज़्यादा बिकती है। और दोस्तों नेक्स्ट कैटेगरी है गैस्ट्राइटिस रिलेटेड मेडिसिन, यानी कि पेट से संबंधित किसी एसिडिटी या फिर गैस में इस्तेमाल होने वाली दवाई। दोस्तों यह होती है रेनिटिडिन टैबलेट, जो कि डेढ़ सौ एम जी और तीन सौ एम जी में सबसे ज़्यादा बिकती है, जो कि एसिलोक या फिर रेंटेक के नाम से बहुत ज़्यादा फेमस है। और दोस्तों आप ओमिप्राजोल के डी एस आर भी रख सकते हैं, जैसे कि पेंटाप्रोजोल या फिर ओमिप्राजोल डोमिपेरिडोन के कॉम्बिनेशन के कैप्सूल आते हैं। और फ्रेंड्स इसमें आप एंटासिड सिरप भी रख सकते हैं, डाइजीन वगैरह, यह सभी बहुत ज़्यादा बिकती है।
और दोस्तों, अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट ग्रुप की। यह होती है Anti vertigo tablets, यानी कि सर चकराने पर या फिर मोशन सिकनेस में दी जाती है। फ्रेंड्स, इसमें सबसे ज़्यादा बिकने वाली होती है स्टेमेटिल एमडी टैबलेट या फिर सिनर्जिन टैबलेट या फिर बीटा स्टेरिन टैबलेट। यह सभी टैबलेट बहुत ज़्यादा इसमें यूज़ होती है। दोस्तों, एक इसमें ओंडासेट्रॉन भी टैबलेट आती है जो कि वह भी उल्टी या फिर चक्कर आने पर दी जाती है। और दोस्तों, अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट ग्रुप की। यह होती है एंटी डायरियल टैबलेट, यानी कि लूज मोशन या फिर दस्तों में इस्तेमाल की जाने वाली दवाई। इसमें सबसे पहले आती है लोप्रामाइड टैबलेट, जो कि बहुत ज़्यादा बिकती है, या फिर एंट्रोक्यूनोलोन टैबलेट या फिर लैक्टिक एसिड बैसिलस टैबलेट आती है जो कॉम्बिनेशन में भी आ जाती है। और उसकी आती है स्प्रोलेक टैबलेट, यह भी काफ़ी ज़्यादा बिकती है। और दोस्तों, नेक्स्ट बात कर लेते हैं लग्जेटिव मेडिसिन की, यानी कि जो कॉन्स्टिपेशन में इस्तेमाल की जाती है, यानी कब्ज़ वगैरह में इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों, इसमें बेसाकोडाइल की टैबलेट आती है या फिर इसबगोल की भूसी आती है या फिर क्रीमिफाइन लिक्विड आता है, जो कि बहुत अच्छा काम करता है। इसमें तुमने देखा हो लैक्टोलोज सिरप भी आती है, जो कि डल्को डुफलेक के नाम से बहुत ज़्यादा फेमस है। और दोस्तों, एक सिरप और आती है पैराफाइन मिल्क मैग्नीशिया सोडियम पिकोसल्फेट, जो कि एक तुरंत गैस में आराम करती है, जब कब्ज़ रहता है कई दिनों तक का तो उसमें बहुत अच्छा काम करती है। और दोस्तों, नेक्स्ट टैबलेट ऐसी है जो कि सिर्फ डॉक्टर की सलाह से दी जाती है। दोस्तों, यह नींद के लिए या फिर एंजाइटी के लिए दी जाती है। यह होती है अल्प्राजोलम टैबलेट, जो कि zero point two five M G या फिर zero point five M G में आती है। और इसी की तरह की और भी अल्टरनेटिव आती है, जैसे कि एटाजोलाम या फिर अल्प्राजोलम वगैरह, यह सभी देते हैं। दोस्तों, और फ्रेंड, नेक्स्ट कैटेगरी है vitamin minerals and other medicine, यानी कि जो मल्टीविटामिन वगैरह की कैप्सूल और टैबलेट होती है, यह भी हमें रखनी चाहिए, जो कि काफ़ी ज़्यादा बिकती है। दोस्तों, इसमें आते हैं बिकासूल के कैप्सूल या फिर न्यूरोबियन फोर्ट की टैबलेट या फोलिक एसिड की टैबलेट या फिर कैल्शियम वगैरह या विटामिन ए की टैबलेट, जो कि बहुत ज़्यादा बिकती है, यह भी सब रखनी चाहिए। और फ्रेंड, इसी कैटेगरी में आते हैं कैल्शियम सस्पेंशन या फिर डाइजेस्टिव एंजाइम या सिप्रोहेप्टाडिन की सिरप, यह सभी रखने चाहिए जो कि कमजोरी में दिए जाते हैं। एल एल्बेंडाजोल चार सौ एम जी की टैबलेट आती है, जो कि अगर पेट में कीड़े हो गए हैं तो उसमें दिए जाते हैं। और दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कुछ ऐसे प्रोडक्ट के जो कि रखने चाहिए और बहुत ज़्यादा बिकते भी हैं, जैसे कि क्रीम एंड ऑइंटमेंट वगैरह, जैसे पोविडीन आयोडीन के ऑइंटमेंट या फिर पोविडीन आयोडीन के गार्गल, जिससे कि गरारे करने के लिए बोला जाता है, या फिर सिल्वर सल्फेट क्रीम जो कि जले या फूके में काम आती है। और फ्रेंड्स, सोफ्रामाइन की क्रीम भी बहुत ज़्यादा बिकती है, या फिर डाइक्लो जेल, यानी कि जो कि दर्द होता है तो कहीं पे मरोड़ वगैरह रहती है तो उस पर मसाज करने के लिए दिया जाता है। और दोस्तों, क्लोट्रिमाजोल क्रीम भी रखनी चाहिए, जो कि दांत खाज खुजली में इस्तेमाल की जाती है। और यह कई कॉम्बिनेशन में आती है, जैसे जैसे कि क्लोट्रिमाजोल बेक्लोमिथासोन और नियोमाइसिन। और फ्रेंड्स जेंटामाइसिन के नाम से भी एक क्रीम आती है जो कि काफ़ी ज़्यादा बिकती है। यह सभी प्रोडक्ट अपने मेडिकल पर रखने चाहिए। और इसी के साथ हमें कुछ ऐसे भी रख प्रोडक्ट रखने चाहिए जैसे कीटोकोनाजोल के शैम्पू या फिर परमेथ्रिन सोप या लोशन या फिर डिटोल लिक्विड जो कि खाज खुजली में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। और नेक्स्ट कुछ ऐसे भी ऐसे ड्रॉप रखनी चाहिए जो कि आई ड्रॉप होती है, सिप्रोफ्लोक्सासिन आई ड्रॉप या फिर सिप्रोफ्लोक्सासिन आई ऑइंटमेंट जो कि आँख में खाज खुजली या फिर जलन में दी जाती है। और कुछ यह ईयर ड्रॉप भी रखनी चाहिए जैसे कि क्लोट्रिमाजोल बेक्लोमेथासोन ईयर ड्रॉप जब कान में दर्द रहता है या तो ईयर वैक्स रखनी चाहिए जो कि कान की सफाई के लिए दी जाती है और काफ़ी ज़्यादा बिकती भी है। फ्रेंड नेक्स्ट है जनरल प्रोडक्ट फॉर ओटीसी, यानी कि जो ओवर द काउंटर ड्रग बिकती है बिना पर्चे के सभी प्रोडक्ट बिकते हैं, जैसे कि विक्स वेपोरब बाम वगैरह या फिर इनहेलर या फिर इनो पाउडर वगैरह या इनो सेचेट और डायपर वगैरह, पैम्पर्स वगैरह या फिर कॉन्डोम या फिर सिल्डेनाफिल की टैबलेट जो कि बहुत ज़्यादा बिकती है, और प्रोटीन पाउडर वगैरह या फिर डेंड्रफ शैम्पू वगैरह यह सभी रखने पर चाहिए। और दोस्तों साथ ही हम बैंडेज करें बैंडेज या फिर कॉटन या फिर ओ आर एस यह सभी प्रोडक्ट रख सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा बिक सकते हैं और आप सभी लिस्ट चेक कर सकते हैं। और दोस्तों नेक्स्ट है बच्चों की दवाई जो कि आपको अपने मेडिकल में रखनी चाहिए जो कि काफ़ी ज़्यादा बिकती है। दोस्तों यह पैरासीटामोल सिरप होती है या फिर ड्रॉप होती है या फिर मेफेनामिक एसिड जो कि पेट दर्द में दी जाती है या फिर पैरासीटामोल का कॉम्बिनेशन आता है दोस्तों, या फिर एंटी एसिड या फिर एंटाकोलिन वगैरह बच्चों में बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती हैं, जैसे कि ओफ्लॉक्सासिन और निडाजोल जब बच्चों को दस्त होते हैं तो तब इस्तेमाल की जाती है, या फिर कोई कोल्ड वगैरह रहता है उसमें एजिथ्रोमाइसिन का भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, और मल्टीविटामिन वगैरह या फिर कैल्शियम के सिरप बच्चों के बहुत ज़्यादा बिकते हैं। यह सभी आपको अपने मेडिकल स्टोर पर रखने चाहिए। और दोस्तों नेक्स्ट है एंटीबायोटिक टैबलेट फॉर एडल्ट्स, जो कि एंटीबायोटिक टैबलेट होती है यानी कि एडल्ट में चलती है, जैसे कि एजिथ्रोमाइसिन ढाई सौ एम जी या पाँच सौ एम जी या फिर ओफ्लोक्सासिन और निडाजोल की टैबलेट या अमोक्सिसिलिन पोटेशियम क्लोनेट जो कि ऑगमेंटिन के नाम से बहुत ज़्यादा फेमस है। और दोस्तों आप इसमें मेट्रो मेट्रोनिडाजोल टैबलेट भी रख सकते हैं जो कि इंजेक्शन फॉर्म में भी आती है हंड्रेड एम एल के, और सेफेक्सिम टैबलेट हंड्रेड एम जी या फिर टू हंड्रेड एम जी है सभी रख सकते हैं। और दोस्तों नॉरफ्लोक्सासिन चार सौ एम जी है भी यू टी I वगैरह में काफ़ी ज़्यादा बिकती है और यह सभी आपको रखनी चाहिए। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं कफ सिरप की, यानी कि खांसी में इस्तेमाल होने वाली दवाई जो कि काफ़ी ज़्यादा बिकती है। यह भी कई कॉम्बिनेशन में आती है, जैसे जैसे कि सूखी खांसी या फिर बलगम वाली खांसी। अगर सूखी खांसी है तो आपको आप इसमें क्लोरफेनिरामाइन, अमोनियम क्लोराइड वगैरह रख सकते हैं और डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन वगैरह यह भी सूखी खांसी में दी जाती है। और अगर किसी को बलगम वाली खांसी है तो आप इसमें एब्रोक्सोल, टर्बुटालिन, गुआइफेनेसिन वगैरह या इस तरह की सिरप रख सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा बिकती है। और दोस्तों नेक्स्ट है इंजेक्शन, जो कि सभी तरह के इंजेक्शन अपने मेडिकल पर रखने चाहिए, जैसे कि टेटनस का इंजेक्शन या फिर डाइक्लोफिनेक के इंजेक्शन या पेंटोप्राजोल के इंजेक्शन या फिर ओंडांसेट्रॉन या किसी मल्टीविटामिन या फिर पेट दर्द के लिए जैसे कि डाइसाइक्लोमाइन या फिर एंटीबायोटिक एमिकासिन या जैसे कि एक मोनोसेफ के नाम से बहुत ज़्यादा इंजेक्शन फेमस है, वो भी काफ़ी ज़्यादा बिकता है। या और साथ ही बड़ी ड्रिप वगैरह जैसे डी एन एस, एन एस या डी फाइव वगैरह यह सभी अपने उस पर रखनी चाहिए। और मेट्रोजिल हंड्रेड एम एल आती है, यह भी अपने मेडिकल पर रखनी चाहिए जो कि काफ़ी ज़्यादा बिकती है। और फ्रेंड्स कुछ प्रोडक्ट आप ऐसे भी रख सकते हैं जैसे कि IV set, cannula fixer, butterfly या फिर सिरिंज टू एम एल से लेकर ट्वेंटी एम एल तक की और कैनुला फिक्सर वगैरह जो कि बड़ी ड्रिप में यूज़ किए जाते हैं। और फ्रेंड्स नेक्स्ट कैटेगरी है antihypertensive medicine और शुगर में डायबिटीज़ में इस्तेमाल होने वाली दवाई, जो कि अगर बीपी की दवाई है तो एम्लोकाइंड एटी वगैरह या फिर निफेडिपिन के कैप्सूल, या फिर दोस्तों शुगर की बात करें तो इसमें आप ग्लिमिप्राइड या मेटफॉर्मिन या फिर विल्डाग्लिप्टिन वगैरह या रख सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा बिकती है। और दोस्तों बाकी शुगर और बीपी की दवाई अगली वीडियो में डिटेल में बताएंगे। और दोस्तों अगर फिर भी आपको कोई डाउट बचता है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, जिससे कि आपको मेडिसिन की एक्यूरेट नॉलेज मिलती रहे। तो चलिए, thank you so much watching for my video.